हेलो फ्रेंड्स, ठंडी का मौसम हो और gajar ka halwa ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता है ना। तो चलिए आज बनाते हैं gajar ka halwa, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। वैसे तो आपने बहुत सारी रेसिपी की वीडियो देखी होगी और बनाया भी होगा आपने, और बहुत सारे लोग इसे कुकर में उबाल करके कट करके बनाते हैं, पर हम आज ऐसा कुछ नहीं करने वाले हैं। हम simple जैसे ही ट्रेडिशनल तरीके से बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से बनाएंगे, क्योंकि इस तरीके से बनाते हैं ना जब हम, तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मैंने वो उबाल करके भी बना करके देखा है, पर वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि उसमें gaajar जो है वो पक जाती है और वो टेस्ट नहीं आता, उसकी भुनाई नहीं हो पाती अच्छे से, है ना। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम लिया है gaajar. सबसे पहले इसे धो करके छील लिया है और उसके बाद इसे ग्रेटर से कीस लिया है। अब तो एक चम्मच हम यहाँ पर घी डालेंगे एक पैन में। उसके बाद जैसे ही घी मेल्ट हो जाए उसमें सारे किसे हुए gaajar डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से पक भी जाए। तो देखिए लगभग 10 से 15 मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है और ये पक भी चुकी है। अब यहाँ पर मैंने आधा लीटर दूध डाला है। तो दूध मैंने उबाल करके फ्रिज में रखा था, इसमें मलाई पड़ी हुई थी, उसके साथ ही मैंने यहाँ पर डाल दिया है, क्योंकि मलाई डालने से इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। अब यहाँ पर डालेंगे 1 कप शक्कर, 3 कुटी हुई इलायची और यहाँ पर डालेंगे हम 4 चम्मच मिल्क पाउडर। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर दूध की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से सूखने तक हमें पकाना है। बीच-बीच में आप चम्मच चलाते रहिए, नहीं तो ये नीचे चिपकती है। तो देखिए लगभग 10 मिनट हुए हैं और इसे मैंने अच्छे से भून लिया है और जो दूध है वो सारी सूख चुकी है और तैयार है हमारा gajar ka halwa. ऊपर से आप इसमें जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं उसे डालिए और गर्मा-गर्म gajar ka halwa तैयार है। और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और ये बिल्कुल फ्री है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।